आज हम आपको बताएंगे कि एक समांतर श्रेढ़ी में एनवा पद कैसे ज्ञात करते हैं। तो आज का जो हमारा टॉपिक है समांतर श्रेढ़ी में, वह है कि यदि हमें प्रश्न में समांतर श्रेढ़ी के कुछ पद दिए हुए हैं और हमसे कहा गया कि बताओ बाद में आने वाला अमुक पद, जिसे पुस्तकों में एन वा पद कहते हैं, एन वा पद क्या होगा, तो हम इसकी गणना कैसे करेंगे। इसके लिए एक छोटा सा जो सूत्र है आपको वह याद रखना होगा। यह सूत्र क्या है? A N equal to A plus N minus one D. यह हमारा सूत्र है एन वे पद का मान ज्ञात करने के लिए। ए प्रथम पद श्रेणी का, एन जिस पद का मान ज्ञात करना है, डी सार्व अंतर। आज का पहला क्वेश्चन हमारा है दो चार छ आठ समांतर श्रेढ़ी का ग्यारहवां पद क्या होगा? यह हमारा प्रश्न है। तो इसका जवाब आप देंगे आंसर यहां a equal to दो, d equal to चार माइनस दो बराबर दो, n इक्वल टू ग्यारह, क्योंकि ग्यारहवें पद का मान हमें ज्ञात करना है, इसलिए n का मान ग्यारह होगा। तथा a ग्यारह है प्रश्नवाचक चिन्ह। तो हमें क्या ज्ञात करना है? ग्यारहवें पद का मान ज्ञात करना है। सूत्र लिखेंगे, फॉर्मूला लिखेंगे। चूंकि a n equal to a plus n minus one bracket close d. Values रखेंगे a eleven equal to a का मान यहां से लेंगे टू प्लस एन का मान यहां से लेंगे इलेवन माइनस वन, डी का मान यहां से लेंगे two equal to two plus ten into two. इस तरीके से इसको ब्रैकेट लगा लेना चाहिए। यदि आपने इसको इस तरीके से ब्रैकेट नहीं लगाया तो आपसे एक जनरल मिस्टेक हो सकती है, और वह यह हो सकती है कि पहले आप टेन प्लस टू कर देंगे और यह ट्वेल्व हो जाएगा, ट्वेल्व को, को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेंटी फोर हो जाएगा, जो कि सही नहीं होगा। तो यहाँ हमने देखा, आप इस समीकरण को इस प्रकार सरल करेंगे, इक्वल टू टू प्लस टेन को टू से मल्टीप्लाई किया ट्वेंटी, और इन दोनों को जोड़ने पर हमारे पास ट्वेंटी टू आता है। तो हम ये कहेंगे कि इसलिए A eleven equal to twenty two होगा। अतः अतः दी गई श्रेणी का ग्यारहवां पद बाईस होगा। यही इसका आंसर है। हम एक सवाल और लेते हैं। हमारा क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर दो, forty nine, forty six, forty three, forty समांतर श्रेणी के सातवें पद का मान क्या होगा? यह हमारा प्रश्न है। आंसर लिखेंगे आप। हम जानते हैं कि ये मैं आपको लॉन्ग तरीके से, लॉन्ग मेथड से इसलिए बता रहा हूं, आपको सरलता से समझ में आ जाए और एग्जामिनेशन में आप किसी प्रकार की कोई त्रुटि ना करें और आपको अच्छे अंक प्राप्त हो। क्योंकि A N is equal to A plus N minus one D होता है। यहां A equal to 49, D equal to second term में से फर्स्ट टर्म को माइनस कीजिए, 46 माइनस 49 इक्वल टू माइनस थ्री। एन सातवां पद पूछा है सेवन और ए सेवन इक्वल टू प्रश्नवाचक चिन्ह। मूल्य रखने पर पुटिंग द वैल्यूज, इसलिए A seven is equal to A की वैल्यू 49 प्लस एन की value seven minus one bracket close D की वैल्यू माइनस थ्री। आपको मैं सलाह दूंगा कि इस तरह से जो माइनस थ्री लिखा, ऐसे लिखने की बजाय अच्छा रहेगा आप इसे ब्रैकेट में लिख दे। Equal to 49 plus six, seven minus one six into minus three is equal to फोर्टी नाइन। अब ये माइनस प्लस को मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस आएगा, सिक्स थ्री जा एटीन यानी कि अट्ठारह हुआ, इक्वल टू फोर्टी नाइन प्लस के है माइनस के अट्ठारह है, तो यहाँ आपके पास में जो शेष बचेगा वह बचेगा एक तीन इकतीस। अतः दी गई श्रेणी के सातवें पद का मान इकतीस होगा। ये चीज आप लिखेंगे अच्छे अंक प्राप्त करने के लिए। आप ध्यान से देख लीजिएगा, कोई दिक्कत हो आप कमेंट कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं हम। अब मैं आपको जो चीज बताने जा रहा हूं आप खूब अच्छे से उसे समझने की कोशिश करना, क्योंकि गणित वह होती है जिसमें हम संख्याओं से युद्ध करते हैं। गणित वह होती है जिसमें हम सवाल को खूब अच्छे से समझकर उसे हल करने की पूरी पूरी कोशिश आखिरी दम तक करते रहते हैं। सामान्य बात ना करके मैं आपको महत्वपूर्ण बिंदु पर ले आ रहा हूं।
आप यहाँ देख रहे हैं कि अभी जो हमने फॉर्मूला लिख रखा है वह ए एन अर्थात किसी श्रेणी के एनवे पद का मान क्या होगा, यह ज्ञात करने के लिए हमने लिखा। यदि हम इस जनरल इक्वेशन को एक नंबर दे दे, उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं कि इसी समीकरण से हम और क्या क्या ज्ञात कर सकते हैं। समीकरण में थोड़ा सा परिवर्तन करके। दूसरी बात हम ज्ञात कर सकते हैं वो ए, इसका मतलब यह हुआ कि यदि हम इस समीकरण को, इस इक्वेशन को इस तरह से लिख ले कि सीधे सीधे ए का समीकरण बन जाए, हम सरलता से प्रश्न में पूछे गए ए का मान ज्ञात कर सकते हैं। तीसरा हम ज्ञात कर सकते हैं एन। हमें कभी-कभी प्रश्न मिलेगा कि यदि ए एन इतना हो, ए का मान इतना हो, डी का मान इतना हो, तो बताइए एन क्या होगा। इसी प्रकार से चौथे नंबर पर हम इस समीकरण का प्रयोग कर सकते हैं डी का मान ज्ञात करने के लिए। डी का मान हम कब ज्ञात कर सकते हैं? जब हमें ए एन, ए और एन का मान दिया गया हो। तो हम सारांश लिखते हैं और सारांश में यह है कि ए का मान ज्ञात करने के लिए ए एन एन तथा डी ज्ञात होने चाहिए। दूसरा, एन का मान ज्ञात करने के लिए ए एन ए तथा डी के मान ज्ञात होने चाहिए। तीसरा है डी का मान ज्ञात करने के लिए ए एन ए तथा एन के मान ज्ञात होने चाहिए। देखो बच्चों, आप सोच रहे होंगे कि हम मैथ्स पढ़ रहे हैं और सर हमें थियरी लिखवा रहे हैं, लेकिन जो रूल्स होते हैं, जो सिद्धांत होते हैं, आप या मैं कोई भी हो, उन्हें इग्नोर नहीं कर सकते हैं। यदि हम चाहते हैं कि जीवन में कभी ये एक्सरसाइज नहीं भूले। हर प्रकार की प्रॉब्लम्स क्वेश्चन में कैसी भी दी हुई हो, हम उसे सिंप्लीफाई कर सके, सरल कर सके। तो आप याद रखिएगा, जो मैं शॉर्ट नोट्स आपको दे रहा हूं, आप इन्हें अवश्य अपने संग्रह में, अपने कलेक्शन में रखिए। अभी आपको चाहे वो अन्यथा लग रहे हो, लेकिन यह बहुत उपयोगी है और आपको एग्जामिनेशन टाइम पर और आगे हायर एजुकेशन में भी बहुत बहुत काम आएगी। अभी आप बच्चे हैं, शायद हो सकता है कि आपको ये अन्यथा लग रहे हो। अब मैं आपको ए, एन और डी कैलकुलेट करने के फॉर्मूला कैसे बनाएंगे वो सिखाने जा रहा हूं। अच्छे से समझ लीजिएगा, क्योंकि A N is equal to A plus N minus one D हम जानते हैं। हमें ए के लिए इक्वेशन बनाना है। ए को यहीं रहने दीजिए और इक्वेशन के रूल्स यानी कि left hand side to right hand side या right hand side to left hand side, जब प्लस का निशान जाता है तो ये माइनस, माइनस का निशान जाता है तो प्लस, इंटू का निशान जाता है तो डिवीजन, डिवीजन का निशान जाता है तो इंटू होता है। हम इन बेसिक प्रिंसिपल्स को, बेसिक रूल्स को कभी भी ना भूले। तो यहां ए को एक बार यहीं रहने दीजिएगा और अगली लाइन में लिखिए और ए एन, ये प्लस है पूरी की पूरी, तो यहां पर हम लिख देंगे माइनस, यहां हमने लिखा N minus one D is equal to A. A N already यहां था, plus N minus one D, right hand side वाली जो फिगर है उसे हम लेफ्ट हैंड साइड में लेकर आए। यहां A N minus N minus one D लिखा। आपके दिमाग में ये आ सकता है कि ये माइनस प्लस क्यों नहीं हुआ। ध्यान रखिए, ये ब्रैकेट में जो फिगर होती है वह कभी भी प्लस माइनस इनमें कोई चेंज लेफ्ट टू राइट या राइट टू लेफ्ट ले जाने पर नहीं हो सकती है। तो इस तरह से यहाँ एन माइनस वन, ये यहाँ से यहाँ तक एक ही वैल्यू है, तो यहाँ से यहाँ तक एक ही वैल्यू होने के कारण हमने केवल माइनस लिखा है। और अब यदि और सिंप्लीफाई करें तो आगे कर सकते हैं, लेकिन मेरा सुझाव यह है इतना ही रहने दे, और इतना ही रहने पर इसे हम सिस्टमेटिक ऑर्डर में लिख लेते हैं, रीअरेंज कर लेते हैं। A is equal to A N minus N minus one D. तो ये हमारा दूसरे नंबर का फॉर्मूला बन गया। तो यहाँ हमने दो नंबर लिख दिया, जहाँ पर कि हम ए का मान ज्ञात करने के लिए यदि हमें ए एन, एन और डी का मान दिया गया हो, हमें क्वेश्चन मिलता है किसी समांतर श्रेणी में एनवे पद का मान इतना, एन का मान इतना और कॉमन डिफरेंस सार्व अंतर इतना हो, तो बताइएगा कि उस श्रेणी में प्रथम पद का मान क्या होगा। तब हम सीधे सीधे यह फॉर्मूला लिखकर हम फर्स्ट टर्म का मान मालूम कर सकते हैं। फिर उसके बाद में अगली बात मैंने आपको बताई क्या कि एन का मान कैसे ज्ञात करेंगे, ये तीसरे नंबर का है। इसमें अगर हम इस फॉर्मूले को ध्यान में रखें तो ऐसी परिस्थिति में हम यह पाएंगे कि पहली बात यह है कि ए को लेफ्ट हैंड साइड में ले आइएगा, A N minus A is equal to right hand side में जो रह गया वह एन माइनस वन डी रह गया। अब ये डी को आप लेफ्ट हैंड साइड में ले आइए, चूंकि यहां यह मल्टीप्लाई है इसलिए डिवीजन में चला जाएगा और A N minus A upon D हो जाएगा is equal to N minus one. ये अब सिंपल हम बिना ब्रैकेट के लिख सकते हैं। नतीजा इसका यह होगा कि माइनस वन को आप लेफ्ट हैंड साइड में लेकर आएंगे तो हमारा जो फॉर्मूला बन जाएगा वह हो जाएगा और A N minus A upon D plus, ये माइनस का वन है, इधर आएगा plus one is equal to N. हम रीअरेंज कर देते हैं इक्वेशन को, एन को लेफ्ट हैंड साइड में ले आते हैं, तो देयरफॉर इस प्रकार n is equal to formula हमारा बन गया है A N minus A upon D plus one. तो आपको अब यदि दिया गया हो कि एक समांतर श्रेणी में ए एन इतना है, पहला पद इतना है, कॉमन डिफरेंस इतना है, तो बताइए कि पद की संख्या क्या होगी, एनवे पद एन का मान क्या होगा, तब हम इस फॉर्मूले को अप्लाई करेंगे। आप यहां अच्छे से देख लीजिए, स्क्रीनशॉट लेना हो आप ले लीजिएगा। हम आगे बढ़ते हैं। चौथा जो समीकरण बनाने के लिए आपको कहा वह कॉमन डिफरेंस कैसे ज्ञात करेंगे, इसका समीकरण है। क्वेश्चन हो सकता है किसी समांतर श्रेढ़ी में प्रथम पद अमुक है, एन अमुक है, ए एन का मान अमुक है, तो बताइए कि उस श्रेणी में सार्व अंतर यथा अर्थात कॉमन डिफरेंस क्या होगा। यहां फिर मैं वही बेस बना लेता हूं, A N equal to because, क्योंकि ए प्लस N minus one D होता है, हम जानते हैं। अब आप पहले ए को लेकर आइए इधर और A N minus A is equal to N minus one D. अगली लाइन में डी को राइट हैंड साइड में रहने दीजिए, एन माइनस वन को लेफ्ट हैंड साइड में ले आइएगा और A N minus A upon N minus one is equal to D. इस तरह से आपका यह समीकरण भी बन जाता है। हम कहेंगे therefore D is equal to A N minus A upon N minus one. अब यदि आप इन्हें याद रख लेते हैं तो एग्जामिनेशन समय पर आप बहुत शीघ्र और एकदम करेक्ट कैलकुलेशन करते हुए अपने प्रश्न सही हल कर सकते हैं। आज अभी मैंने जो अंतिम भाग इस लेक्चर का था उसमें मैंने बताया आपको कि यदि किसी समांतर श्रेढ़ी के तीन मान ज्ञात हो तथा चौथा मान ज्ञात करना हो तब कौन-कौन से समीकरणों का प्रयोग करना चाहिए।
अर्थात ए का मान, एन का मान और डी का मान <clears throat> ज्ञात करने के लिए कौन-कौन से समीकरण प्रत्यक्ष रूप से डायरेक्टली हम लिखकर उनकी वैल्यूज, उनके मान ज्ञात कर सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि आज के इस लेक्चर की सभी बातें आपको समझ में आई होगी। इससे संबंधित अभ्यास प्रश्न यानी कि एक्सरसाइजेज आपको हम अगले लेक्चर में बताएंगे। Thank you.